अयोध्या में रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा 14 तारीख से शुरू हो जाएगी, लेकिन उससे पहले 13 तारीख को एक बड़ा आयोजन किया जा रहा है साकेत कॉलेज में। यहाँ पर जो आप दिए देख रहे हैं, ये दरअसल राम की योद्धा रूप में एक मूर्ति बनाई जा रही है। इस तरीके से राम का चित्र यहाँ पर बनाया जा रहा है दियों के माध्यम से, और इस तरीके के आयोजन दरअसल पूरी अयोध्या में जगह-जगह पर किए जा रहे हैं। लेकिन ये आयोजन खास है क्योंकि यहाँ पर राम की एक भव्य प्रतिकृति बनाई जा रही है और ये योद्धा के रूप में होगी। हम इस समय साकेत कॉलेज में हैं, प्रोफेसर अभय कुमार सिंह हैं हमारे साथ, जो कि यहाँ के प्राचार्य हैं। सर, क्या आयोजन है ये और किसकी ओर से कराया जा रहा है?
ये राम जन्म राम कर्म भूमि न्यास तीर्थ क्षेत्र सिद्धाश्रम बक्सर, जिसके संस्थापक माननीय केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे जी हैं, पर्यावरण और वन राज्य मंत्री, उन्हीं के तत्वावधान में यह चौदह लाख दियों के द्वारा अयोध्या की जो जन्मभूमि थी रामलला, उन्हीं का एक चित्र रूप दिया जाएगा चौदह लाख दीपों के द्वारा योद्धा के रूप में। राम
14 लाख दीप होंगे यहाँ पे,
जी, चौदह लाख दीपों के दीपों के द्वारा जो कलर दीपक होंगे और इनको ड्रोन के द्वारा एक स्क्रीन पे दिखाया जाएगा और इसके चारों तरफ जब योद्धा के रूप में राम दिखेंगे तो चारों तरफ दीपक जला करके उसको शोभायमान किया जाएगा। इस कार्यक्रम में जहाँ राम की कर्मभूमि थी वहीं से एक रथ यात्रा तेरह तारीख को शाम पाँच बजे महाविद्यालय प्रांगण में प्रवेश करेगी। महाविद्यालय परिवार, राम कर्म राम कर्म भूमि न्यास और अयोध्या महोत्सव न्यास के संयुक्त तत्वावधान में यह कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इसमें लगभग जो कारीगर लगे हुए हैं पाँच सौ आज आ जाएंगे रात में, और जो चार दिन से अथक प्रयास कर रहे हैं, जो महिलाएं यहाँ पे कम से कम तीस या बत्तीस महिलाएं आई हैं और जो कारीगर हैं वो बारह की संख्या में ये तीन दिन पहले से यहाँ पे लगे हुए हैं दीपों को बिछाने के लिए।
यानी ये जो आसपास का इलाका है वो भी दीपों से जगमगाएगा।
निश्चित रूप से निश्चित रूप से महाविद्यालय के लिए गर्व का बात है कि इस 500 वर्ष के संघर्ष के बाद जो रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, भव्य मंदिर बन रहा है, उसमें निश्चित रूप से महाविद्यालय का भी नाम जाना जाएगा।
तो
और इसी महाविद्यालय के इसी प्रांगण क्रीड़ांगण में जब राम जन्मभूमि का गर्भगृह में उनका प्राण प्रतिष्ठा के लिए उद्घाटन हो रहा होने के लिए प्रधानमंत्री यहीं पे लैंड किए थे।
तो
उसके बाद दीपोत्सव का कार्यक्रम जो दो हज़ार बाईस में हुआ था, प्रधानमंत्री यहीं साकेत महाविद्यालय के इस विशाल प्रांगण में प्रांगण में ही उनका हेलीकॉप्टर लैंड किया था। तो ये महाविद्यालय के बहुत बड़ा
तो ये आप जो राम की प्रतिकृति बनते हुए देख रहे हैं, योद्धा राम की, ये ड्रोन से जब देखी जाएगी रात के समय, शाम के बाद, तो एक भव्य राम यहाँ नज़र आएंगे और आसपास का जो इलाका है वो दीपों से जगमग करता हुआ दिखाई देगा। एक भव्य आयोजन यहाँ पर हो रहा है। जो यहाँ पर अन्य प्रोफेसर्स हैं उनसे भी हम बात करेंगे। क्या आप लोगों के मन में है इस समय अयोध्या को देख करके, कैसी बदली बदली अयोध्या लग रही है?
अयोध्या का बहुत विकास हुआ है और हमको तो लगता है बहुत कुछ बदल गया है। सड़कों से लेकर के सड़क के रामपथ के दोनों तरफ आने वाली बिल्डिंग का रंग और जितने भी शटर हैं सबके ऊपर बनी हुई भगवान राम की आकृति, झंडे, सब कुछ इतना अच्छा है कि पूरा एक हर्ष और उल्लास का माहौल बना हुआ है। ऐसे तो सबका स्वभाव होता है उत्सव मनाना, लेकिन इस समय जो अयोध्या में जो हवा बह रही है वो इतनी अच्छी है और इतना सुखद लग रहा है सब कुछ, पूरा वातावरण राममय लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा प्रसन्नता का अनुभव हो रहा है।
सभी के मनोभाव ऐसे ही हैं।
हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है।
आप लोग बताइए।
मैं प्रोफेसर आशुतोष सिंह इसी महाविद्यालय में रसायन विज्ञान विभाग में हूँ। मेरे दृष्टिकोण से अयोध्या का विकास नहीं हो रहा है, बल्कि अयोध्या का इस तरह उद्धार हुआ है जैसे भगवान राम ने अहिल्या का उद्धार किया था। और आधुनिक और पुरातन दो विरोधाभासों के बीच में सामंजस्य बना के इस नगर का विकास हो रहा है।
देखिए, जहाँ तक अयोध्या के विकास की बात है, विकास तो बहुत कुछ हो रहा है और वास्तव में वो दिखेगा साल दो साल बाद। अभी तो निरंतर काम ही चल रहा है और वास्तव में जो इसकी प्राचीनता है उसको नवीनता में जो समावेश है उसी वो, वो एक बहुत अच्छी बात है।
जी, ये अयोध्या में साकेत कॉलेज है और ये लगभग राम के जी के गुरुकुल के आसपास का केंद्र है, क्योंकि बगल में वशिष्ठ कुंड है और यहीं के आसपास कहीं उन्होंने शिक्षा ग्रहण किया होगा। तो ये हम लोगों के लिए बहुत गौरव का विषय है कि हम लोग राम की प्रतिकृति को इस तरह उकेर पा रहे हैं, इस तरह प्रस्तुत कर पा रहे हैं। ये एक भविष्य के लिए एक स्वर्णिम रेखा है जो राम जी के माध्यम से।
ये प्राचीनता और नव्यता का सामंजस्य दिख रहा है विकास में।
तो इस तरीके से पूरे अयोध्या में अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग तरीके के आयोजन दिख रहे हैं। पूरी अयोध्या इस समय राममय है और बेहद उत्साह है। कैमरामैन सुनील कुमार के साथ रविकांत, ABP NEWS, Ayodhya.